प्रकाश भाई, एक छोटा सा क्वेश्चन और है जो दिमाग में घूम रहा है।
जी सर।
वैसे तो थोड़ा बहुत आंसर मेरे पास भी है इसका,
जी सर।
लेकिन आप ज़्यादा बेहतर बता सकते हो क्योंकि आप इनके बीच में रहे हो।
जी सर। जी जी सर।
जब Cross Breeding स्टार्ट हुई
बराबर।
तो उसने हर नस्ल को प्रभावित किया है, इफेक्ट किया है, हर नस्ल पे उसका कुठाराघात किया गया, प्रहार किया गया, लेकिन कांकरेज उससे बच गया।
जी जी। जी जी। जी सर। जी जी।
तो उसके पीछे क्या स्पेसिफिक रीज़न रहा है कि कांकरेज उस इनब्रीडिंग प्रक्रिया से बच गया और आज भी वो अपने ओरिजिनल जेनेटिक स्वरूप में मौजूद है, तो उसके पीछे क्या डीप रीज़न रहा है?
जी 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 जी। एक्चुअली ऐसा है सर जी कि कांकरेज में ऐसा है कि एक तो इसको जो रखने वाले लोग हैं इसका काफ़ी अच्छा प्रभाव रहा है इस Cross Breeding से बचाने के लिए।
हम्म। अच्छा।
यहाँ हमारे गुजरात में ऐसा होता है कि हम जब बच्चा छोटा होता है, बछड़ा छोटा होता है, तब से ही हम उसको सिलेक्ट करके रखते हैं कि भाई ये नेक्स्ट जनरेशन के लिए हमारा बुल ये रहेगा। वो बच्चा कहीं से भी हो, अपने हड़का ना हो दूसरे हड़का हो, तो हम उसको संभाल, उसके बचपन से ही हमने उसको संभाल के अपने लिए स्पेयर कर लिया होता है। सेकंड थिंग कि लोग बोलते हैं कां, कां, कांकरेज अग्रेसिव है, तो मैं भी बोलता हूँ कांकरेज अग्रेसिव है, मगर वो अपने डिफेंस के लिए ही अग्रेसिव रहती है। वो ऐसी है नहीं कि जिसको आपको देखा और आपको मारने वो दौड़ी आई, ऐसा नहीं है। Cross Breeding से बचने में ये इसकी अग्रेसिवनेस है, उसने बहुत बड़ा प्रभाव डाला है। जैसे कि बात करें कि अगर कोई जर्सी का सांड है या गिर का सांड है जो खुला घूमता है और कांकरेज का हड़ यहाँ से निकल रहा है और कोई गाय हिट में है और वो सांड ट्राई करेगा क्रॉस करने के लिए, तो ये जल्दी एक्सेप्ट नहीं करती है कोई भी सांड को, क्योंकि ये जब उसका अग्रेसिव नेचर जो है वो सामने वाला सांड उसको आ, ये सोचता है कि भाई ये गाय मेरे को मार मार डालेगी या मारने आ रही है, इसलिए वो उसको जल्दी से क्रॉस करने की हिम्मत नहीं करता है। तो बचने का रीज़न मेरे हिसाब से थोड़ा इसका अग्रेसिवनेस जो लोग बोलते हैं इसके हिसाब से ये बची हुई है। बाकी तो ऐसा होता कि अगर वो शांत गाय रहती तो कोई भी बुल इसको क्रॉस कर लेता, चाहे वो जर्सी का होता या गिर का होता, तो फिर उसमें Cross Breeding की मात्रा ज़्यादा हो जाती। ये बचने का रीज़न मेरे हिसाब से एक ये है। दूसरा कि हम ये हमारे गुजरात के जितने भी मालधारी लोग हैं जो कांकरेज को पाल रहे हैं, मैं उसका तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ कि वो लोग इतना तो अच्छी तरीके से जानते ही है कि गाय को कौ, कौन से बुल के साथ क्रॉस करवाया जाए और ये गाय का महत्व वो लोग सालों से पीढ़ियों से जानते थे, इसीलिए इन्होंने इसको क्रॉस ब्रीड से बचा के रखा। बाकी आज हमारे गुजरात में ऐसा है कि आप हमारे यहाँ ऐसे लोग हैं कि जो बच, छोटा बच्चा है उसको देख के बता सकते हैं कि इसका पिता कौन होगा। इतना बड़ा नॉलेज का उनके पास खजाना है, उनको मालूम है कि भाई क्रॉस ब्रीडिंग क्या है, वो टेक्निकली नहीं जानते हैं, मगर जो पीढ़ियों से एक प्रथा चली आ रही है उनको ये लोगों ने पकड़ के रखा है, तो वो प्रथा के हिसाब से गाय बची हुई है। हाँ, मैं अगर हर ब्रीड की बात करूँ तो उसमें सबसे ज़्यादा रेशियो कांकरेज का है जो क्रॉस ब्रीडिंग नहीं हुआ है उसका। बाकी तो बहुत सारी गाय जो क्रॉस ब्रीड हो चुकी है। हाँ, एक और भी है जिससे अच्छे बुल, यहाँ गुजरात में लोगों को शौक भी है अच्छे बुल का, तो उस हिसाब से भी ये नस्ल अच्छी तरीके से डेवलप हुई है, क्योंकि सबको एक अच्छा बुल रखने का पर्सनली एक शौक रहता है।
पावरफुल बुल।
हाँ, पावरफुल बुल का एक शौक है, इसीलिए लोग अच्छे बुल से ही अपनी गाय को क्रॉस करवाना चाहते हैं, क्योंकि उससे जो जो आने वाली नस्ल है वो उनका स्टेटस बने। ये भी एक पहलू है जिससे क्रॉस ब्रीडिंग नहीं हो रही है। तो मेरे हिसाब से तो ये कुछ जो बातें हैं जिसके हिसाब से ये इसमें कांकरेज में पर्टिकुलरली क्रॉस ब्रीडिंग की मात्रा कम है।
इसके पीछे एक और ख़ास रीज़न ये रहा है शायद कि इस क्षेत्र में, कच्छ क्षेत्र में गाय को स्पून फीडिंग कभी नहीं कराई जाती, क्योंकि उसको मीलों चलना पड़ता है रोज़, और अगर वो किसी दूसरी गाय का क्रॉस कराएंगे उसके अंदर इतना स्टेमिना चलने का नहीं होगा, तो जेनेटिक वो कमज़ोर होएगी जो अगर कोई दूसरा हम जीन लेके आते हैं तो इसका जीन तो स्ट्रांग है, तो बंदा यही सोचेगा मेरा जीन, मेरी गाय का जीन इससे कमज़ोर नहीं होना चाहिए।
हाँ, सही है, सही है, सही है, वो भी बहुत बहुत बड़ी, सही है, सही है, सही है। जी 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 जी। और एक और एक जी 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 जी। हाँ, वो घूम फिर नहीं पाएगी फिर।
अगर वो आज वो अगर 25-30 किलोमीटर रोज़ चलती है तो मेरी अगली जो जनरेशन वो कम से कम ऐसी हो जो 5 किलोमीटर ज़्यादा चले, ना कि वो ऐसी कोई 5 किलोमीटर चलने वाली हो जाए।
ज़्यादा चले। जी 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 जी। ओ
तो एक ये भी खास रीज़न रहा है कि उसका जो बॉडी, वो चाहते थे कि इसका बॉडी ऐसी स्ट्रांग रहे, तो इसलिए क्रॉस ब्रीडिंग कम हुआ है बहुत।
जी जी जी।
और दूसरी है कि हार्ड में रहती हैं और इनके जो बुल हैं वो दूसरे किसी बुल को अपने हार्ड में एंट्री नहीं देते।
जी। हाँ,
वो अपने एक जैसे राजा होता है, हाँ हाँ, जैसे राजा होता है हार्ड का, प्रजा का, वो अपनी प्रजा की सेफ्टी करता है, रक्षा करता है, तो किसी दूसरे बुल को वो उसमें एंट्री नहीं करने देता और अपने जो हार्ड के जो भी हीट में जो भी काव है, हीफर है, उसको किसी को क्रॉस नहीं करने देगा वो।
शेरों वाली बात होती है। जी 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 जी। नहीं करने देगा, सही है।
हाँ, ये भी एक रीज़न रहा है।
और एक दूसरा रीज़न यही रहा है कि देखो, जो इंसेमिनेशन है, इंजेक्शन से जो एआई लगता है, उसमें क्या होता है, अगर आपके घर पे गाय है तो डॉक्टर आके उसको इजीली इंसेमिनेशन करके चला जाएगा, मगर ये गाय तो जंगलों में घूमती है, डॉक्टर भी डरते हैं इसके पीछे जाने के लिए।
हम्म। हम्म। हाँ। <laughs> बिल्कुल।
तो एआई की मात्रा इसमें कम है, तो इसका एक भी एक ये भी रीज़न रहा है कि देखो जंगल में गाय घूमती है तो डॉक्टर वहाँ आएगा नहीं, और डॉक्टर नहीं आएगा तो गाय के लिए क्या चाहिए, तो बुल चाहिए।
हम्म। हाँ।
तो लोगों ने अच्छे बुल पालने शुरू कर दिए कि भाई चलो अपना हड़ है तो एक अच्छा बुल होना चाहिए, क्योंकि हर बार तो हम डॉक्टर को बुलाएंगे नहीं और डॉक्टर आएगा भी नहीं।
बोल। हम्म। हाँ हाँ।
तो ये भी एक पहलू है, ये भी एक चीज़ है जहाँ से वो अच्छा इसका जो बुल के जो अच्छे बुल रखते हैं, क्रॉस होती है गाय, उसके गर्भ धारण करती है, तो ये भी एक चीज़ रही है।
बट इसको ज़्यादा अभी तक प्लेटफॉर्म नहीं मिल पाया इस कांकरेज गाय को, जो इसके अंदर काबिलियत थी उसको ज़्यादा प्लेटफॉर्म नहीं मिल पाया।
हाँ, सही है। जी जी जी
लेकिन अब मुझे लग रहा है कि अब सबको प्लेटफॉर्म मिल चुका है, अब नंबर आने वाला है कांकरेज गाय को।
जी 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 कांकरेज का।
अब कांकरेज गाय का टाइम आ गया है, इसको प्लेटफॉर्म मिलना शुरू हो चुका है।
जी जी।
और बाकी आप जैसे आदमी आ गए हैं और इस फील्ड में जो अपने बिजनेस को छोड़ के, जिनका प्रॉपर्टी का बिजनेस है, मेडिसिन की फैक्ट्री है और जो है अच्छा कारोबार है, माँ बाप की जो है कृपा है, गौ माता की कृपा है, लेकिन उस कारोबार से हटके गौपालन में आ रहे हैं आप जैसे युवा, वो भी एक बहुत बड़ी बात है।
जी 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 सर, जी सर।
और कुछ हमारे जैसे नारद मुनि के भक्त इधर से उधर, इधर से उधर भ्रमण करने वाले, वो भी कुछ सहयोग करेंगे तो कांकरेज।
नहीं नहीं <laughs> नहीं, यहाँ आपका बहुत बहुत बड़ा सहयोग रहा और बहुत ये आपकी जो चैनल है चलते चलते, इसका बहुत बड़ा सहयोग है। देखो हर चीज़ को हर जगह पे हर अच्छी चीज़ है वो होती है, मगर जब तक पब्लिक को मालूम ही नहीं पड़ेगा, लोगों को वो मालूम नहीं पड़ेगा कि कांकरेज क्या है, गिर क्या है, साहिवाल क्या है, तो उनको मालूम ही नहीं है, तो वो अगर कुछ करना भी चाहे तो करेंगे क्या। आपके माध्यम से ये चीज़ बहुत अच्छी हो रही है कि लोगों को में अवेयरनेस आ रही है। आज आप यहाँ आए, आपने ये कांकरेज गाय को देखा, आपके माध्यम से बहुत लाखों लोग इसको देखेंगे।
लेकिन मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है, जो कच्छ जिसको कांकरेज का स्वर्ग माना जाता है, जहाँ पे लाखों कांकरेज गायें हैं, आप मुझे उनके बीच में कब लेके जा रहे हो?
जी सर। जी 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 जी। अभी तो ऐसा है कि ये साल तो सूखा है कच्छ में, ये साल तो क्या है कच्छ की सारी गाय माइग्रेट यहाँ से माइग्रेट हो रही है।
अच्छा। हम्म।
तो अगर बा, अच्छा बा, अच्छी बारिश है, अच्छा सीज़न है, तभी वहाँ जा, अच्छी कांकरेज देखनी है तो वहाँ अच्छी बारिश होना ज़रूरी है। अगर अच्छी बारिश नहीं है तो वहाँ कांकरेज है नहीं, जो भी है वो बाहर निकल चुकी है।
हम्म।
हमारी भी बहुत गाय कच्छ में है, मगर बारिश नहीं है तो वो सब गाय वापस आ जाएगी यहाँ से, फिर वो हरियाणा का रुख करेगी, सब जगह पे जाती है। हम एक बार आपको ज़रूर पक्का लेके जाएंगे वहाँ पर जो गैड़ा क्षेत्र है उसको बोलते हैं, जो नखत्राणा से आगे का जो वो पूरा क्षेत्र है, वहाँ पर अच्छी कांकरेज पल रही है। क्यों? कि वहाँ पर ग्रेजिंग का बहुत बड़ा लैंड है। हाँ, अभी ऐसा है कि कच्छ में ये बबूल, यानी कि ये बावल जो बोलते हैं हम बबूल, उसकी इंग्लिश बावल जो जो हम बोलते हैं उसका इतना ज़्यादा प्रभाव हो चुका है कि आज हम ऐसा बोल सकते हैं कि कच्छ गायों के लिए नहीं रहा है।
हम्म।
क्योंकि इसमें क्या होता है, जब बहुत बारिश आती है ना, तो ये बबूल के ऊपर से जो पानी निकलता है वो गाय को अंदर से पूरा डैमेज कर देता है।
अच्छा।
और बबूल का जो सींग होता है, वो जो उसका उसका जो फल बोलते हैं, वो गाय को जब खाती है तो उसका पेट के अंदर बहुत सारा प्रॉब्लम खड़ा हो जाता है। और ये ये बोले ना, ये विदेश की नीति बोले तो नीति, इन्होंने कच्छ के अंदर इतना बावल डाल दिया है, बबूल इतना इंग्लिश बबूल डाल दिया है, वो वो उन्होंने प्लांट किया था सालों पहले, विदेशियों ने सालों पहले प्लांट इसीलिए किया था, उनको मालूम था कि कच्छ कच्छ का जो क्षेत्र है वहाँ पर गाय बहुत अच्छी तरीके से फूल फल रही है, अगर इसको गाय को ख़त्म करना है तो बबूल को डालना पड़ेगा।
वो कैसे आ गया? विदेशियों ने।
इतना बबूल हो गया है कि गाय पूरी ख़त्म हो चुकी है वहाँ पर, बहुत बड़ा प्रॉब्लम।
एक तो देसी बबूल होता है, एक इंग्लिश बबूल होता है,
वो अच्छा है, मगर इंग्लिश बबूल बहुत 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 ख़राब और ख़तरनाक, और आज वो उसके घातक परिणाम हम देख रहे हैं।
खतरनाक। देसी बबूल तो औषधि है, वो तो औषधि है।
औषधि है, मगर इन लोगों ने क्या किया, ये गाय को उन्होंने पूरा सिस्टमेटिकली वर्कआउट किया था कि भाई कच्छ में बहुत ज़्यादा रन है, बहुत सारा डेजर्ट है, वो आगे ना बढ़े, इसीलिए उन्होंने गवर्नमेंट से परमिशन लेके उसको वहाँ प्लांट किया। मगर उनकी नीति वो नहीं थी, उनकी नीति तो गाय को ख़त्म करने की थी, क्योंकि जब भारतीय संस्कृति की मेन पिलर गाय है, गाय ख़त्म होगी तब भारतीय संस्कृति में वो बहुत सारे आज हम देख रहे हैं ना, वो सारे छोटे छोटे बच, जो बच्चे उनको डायबिटीज़ है, वो अपनी संस्कृति में नहीं था ये सब। अच्छी गाय थी, उसका अच्छा दूध, घी, मक्खन सब अच्छी तरीके से लोग खा पी रहे थे। अब नहीं देखने को मिल रहा है, और लोग अपनी भौतिकवाद में इतने आगे बढ़ चुके हैं कि उनको ये चीज़ दिख नहीं रही है। वो मैकडोनाल्ड में जाके पाँच सौ रुपया डाल देंगे, मगर किसी गाय को सौ रुपये का चारा नहीं डालेंगे। जो गाय को रख रहा है उसके पास से दूध नहीं खरीदेंगे, वो जहर वाला दूध प्लास्टिक पाउच में लेके पी, वो पी लेंगे। ये चीज़ें हैं, इसको अगर समझाने बैठे तो बहुत सारा टाइम चाहिए, मगर हमारा तो एक ही मैसेज है आपके माध्यम के से कि भाई कहीं से भी लो, जो बंदा देसी गौ पालन करता है उससे ही आप दूध खरीदो, घी खरीदो, उसको प्रोत्साहन दो। आपका छोटा सा प्रोत्साहन उसके लिए बहुत बड़ा काम करेगा। आगे जाके वो दो और चार गाय को पाल सकेगा और अपनी गौ माता बचेगी तब हम बचेंगे। ये पक्का लिख लो, आगे जाके अगर गाय नहीं है तो आपको कोई मेडिसिन नहीं बचा पाएगी, कोई कुछ नहीं कर पाएगा। आप कितना भी खर्चा कर लो, और आजकल की महंगाई में लोग खर्चा कितना कर करके कितना कर भी नहीं पाएंगे। छोटे छोटे बच्चे को अभी डायबिटीज़ कैंसर आ रहा है, ये क्या है?
ये खाली और खाली गाय की जो हमने गाय को साइड में रख दिया उसके ये दुष्परिणाम है बस। बाकी हम तो बोलते हैं कि गाय वाले को सपोर्ट करो, गाय बचानी है तो गाय जो रख रहा है उसको सपोर्ट करो, गाय बच जाएगी। आपका कंट्रीब्यूशन दो, आप हफ्ते में एक बार जाओ, अपने बच्चों को लेके जाओ, अगली पीढ़ी को गाय से रूबरू कराओ कि गाय क्या है, इतना उसको माँ बोलते हैं, उसको देवी बोलते हैं, तो आप उसको रूबरू कराओ, उसके साथ घूमो, उसके साथ एक दिन गुजारो। रखने वाले हैं उसको बहुत बहुत बड़ा प्रोत्साहन मिल जाएगा।
हम्म।
ये चीज़ें आपको पहले से ही देखना पड़ेगा, पहले से ही गौर करना पड़ेगा इसके ऊपर।
चलो प्रकाश भाई, बहुत अच्छी जानकारियाँ दी आपने।
जी sir, thank you very much, thank you sir.
Thank you, thank you very much.